इस video में हम बात करने वाले हैं PRC versus JSK, Pretoria Capitals versus Johannesburg Super King. South Africa T twenty league का ये मैच नंबर जो है बीस है। ये मैच जो है नौ बजे से स्टार्ट होगा। SOUTH AFRICA T20 के आज जो है दो मैचेस खेले जाएंगे। तो ये जो है सेकंड मैच है। पहला मैच जो है Sunriser Eastern versus MI Cape Town के बीच में खेला जाएगा। तो इसकी टीम आपको हमारे डायरेक्ट टेलीग्राम के चैनल पे मिलेगी और जबकि हम जो है यहाँ पर PRC और JSK का जो है डीपली एनालिसिस करने वाले हैं। तो video को यार पूरा देखिएगा, आपको इस video से काफ़ी कुछ सीखने के लिए मिलेगा। फुल स्टैट्स इन्फॉर्मेशन के साथ में आपको इस video में जो है अच्छी अच्छी जानकारी देंगे। सबसे पहले आपको विजन सॉरी यहाँ पर Focus11 एप्लीकेशन के बारे में बता दें। गाइज बहुत ही कमाल की एप्लीकेशन है। Focus11 एप्लीकेशन जो है बहुत ही कमाल की एप्लीकेशन है। यहाँ पर अगर आप देखोगे ना तो आपको सारे ही मैचेस मिल जाएंगे और कॉन्टेस्ट भी काफ़ी अच्छे अच्छे हैं। यहाँ पर जो हाई इन्वेस्टर हैं उनके लिए तो भाई ये जो है स्वर्ग है और भाई बहुत ही बेहतरीन एप्लीकेशन है। आने वाले दिनों की ये नंबर वन एप्लीकेशन होने वाली है। अभी ग्रैंड लीग जो है यहाँ पर नहीं है क्योंकि ये एप्लीकेशन काफ़ी नई है, लेकिन ग्रैंड लीग भी यहाँ पर आपको जल्दी ही देखने के लिए मिलेगी। Video के डिस्क्रिप्शन में हमने जो है Focus11 एप्लीकेशन की लिंक डाल रखी है, वहां से इसको आप डाउनलोड कर लेना। रॉयल ब्रो रेफर कोड डाल देना। रेफर कोड आप जैसे ही डालोगे आपको पाँच सौ रुपये साइन अप बोनस भी मिलेगा। यहाँ पर आपको इंस्टेंट जो है कस्टमर सपोर्ट मिलता है, इंस्टेंट आपको विड्रॉ मिलता है। तो गाइज एप्लीकेशन को जरूर से डाउनलोड करो, यहाँ पर खेलना आप स्टार्ट करो। बहुत ही अच्छी जो है एप्लीकेशन है, जीरो कमीशन वाली जो है यहाँ पर काफ़ी सारी लीग्स हैं। अब डायरेक्टली हम बात करते हैं मैच के बारे में। Pretoria Capitals versus Johannesburg Super King match number twenty है। मैच जो है नौ बजे से स्टार्ट हो रहा है। SuperSport Park जो है Centurion के वेन्यू पे ये जो है मैच स्टार्ट होगा। यहाँ की अगर मैं पिच रिपोर्ट की बात करूँ, यहाँ की पिच जो है बैटिंग पैराडाइज जानी जाती है, यानी कि बैट अच्छी देखने के लिए मिलती है। फास्ट बॉलर्स को जो है एडवांटेज रहता है। एक सौ नब्बे रन यहाँ पर अगर आप देखोगे लास्ट फाइव मैचेस का जो है एवरेज स्कोर है जो कि काफ़ी अच्छा है। जो भी टीम यहाँ पर टॉस विन करेगी ना वो फील्डिंग लेना जो है प्रेफर करेगी, यानी कि चेसिंग करना जो है प्रेफर करेगी। Video को लाइक भी कर दीजिए मेरे भाई, बहुत सारी मेहनत लगती है video को बनाने में, इन सारे स्टैट्स को लिखने में। तो video को लाइक आप जरूर से करें, काफ़ी मोटिवेशन मिलेगा और काफ़ी आपका सपोर्ट मिलेगा। वेन्यू स्टैट्स की बात की जाए, इस वेन्यू पे अगर आप देखोगे डोमेस्टिक लेवल के टी ट्वेंटी टोटल पचास मैचेस खेले गए हैं। बीस बार बैट फर्स्ट करने वाली टीम ने विन किया है और उनतीस बार बैट सेकंड करने वाली टीम ने विन किया है। एवरेज स्कोर एक सौ साठ रन है, हाईएस्ट स्कोर दो सौ चौवन रन है, लोवेस्ट स्कोर उन्यासी रन है। पचास मैचेस में क्या हुआ है, चौबीस बार एक सौ पचास रन से नीचे का स्कोर बना है, एक सौ पचास से एक सौ सत्तर रन के बीच में छः बार स्कोर बना है, एक सौ सत्तर से एक सौ नब्बे के बीच में ग्यारह बार और एक सौ नब्बे से ऊपर जो है यहाँ पर नौ बार स्कोर बना है। वेन्यू पर जो लास्ट मैच खेला गया था ना वो पच्चीस जनवरी को मैच खेला गया था। थोड़ा सा बेलो स्कोर मैच था, विकेट्स काफ़ी गिरे थे, उन्नीस विकेट गिरे थे इस मैच में। उसके पहले वाले मैच अगर आप देखोगे ना तो दो बार जो है यहाँ पर टू हंड्रेड प्लस जो है स्कोर बना है। सॉरी, यहाँ पर भी जो है अगर आप देखोगे लास्ट के चार मैचेस में तो हर बार जो है टू हंड्रेड प्लस ही यहाँ पर स्कोर बना है। तो वेन्यू जो है बैटिंग पैराडाइज रहती है। लास्ट मैच भले ही जो है ज़्यादा रन नहीं बने, लेकिन ये वेन्यू पर जो है रन काफ़ी बनते हैं। और एवरेज स्कोर मान के चलना लास्ट फाइव मैचेस के हिसाब से एक सौ तिरासी रन है। टोटल चौ चौंसठ विकेट गिरे हैं बार पाँच मैचेस में, ठीक है। लगभग जो है हर मैच में बारह तेरह विकेट जो है आपको गिरते हुए मिलेंगी। इक्यावन विकेट जो है फास्ट बॉलर ने लिए हैं और तेरह विकेट जो है स्पिनर ने लिए हैं। तो यहाँ पर देख सकते हो आप क्लियरली जो है फास्ट बॉलर्स को एडवांटेज रह रहा है। पेसर्स ने इक्यावन विकेट लिए हैं जबकि सिर्फ तेरह विकेट जो है स्पिनर ने लिए हैं। तो स्पिनर्स को विकेट बहुत ही कम मिलते हैं। अब हम बात करें हेड टू हेड के रिकॉर्ड की, तो हेड टू हेड में देखोगे टोटल जो है तीन मैचेस हुए हैं दोनों ही टीम के बीच में। सिर्फ एक बार Pretoria Capitals की टीम ने विन किया है और दो बार जोहान्सबर्ग की टीम ने विन किया है। इनके बीच में जो लास्ट हेड टू हेड का मैच खेला गया था इसी सीजन खेला गया था और ये मैच अगर आप देखोगे JSK की टीम ने जो है विन किया हुआ है। उसके पहले PRC की टीम ने विन किया था और ये वाला मैच जो है JSK की टीम ने विन किया हुआ है। दोनों ही टीम की अगर मैं रिसेंट फॉर्म की बात करूं तो अपना लास्ट वाला मैच जो है PRC की टीम विन करके आ रही है, जबकि JSK जोहान्सबर्ग की टीम अपना लास्ट वाला मैच हार के आ रही है। जोहान्सबर्ग की टीम जो है काफ़ी बेकार खेल रही है इस सीजन। छः मैचेस टोटल खेले हैं, सिर्फ एक मैच विन किया है, चार मैच इन्होंने लॉस किए हैं, एक मैच जो है इनका नो रिजल्ट गया है। पॉइंट्स टेबल में छठवें पोजीशन पे है। PRC की टीम अगर आप देखोगे इन्होंने भी टूर्नामेंट में छः मैचेस खेले हैं, जिसमें दो मैच विन किए हैं और चार मैच इन्होंने भी जो है लॉस किए हुए हैं। अगर आप देखोगे दोनों ही टीम ने लास्ट मैच में जो है बैट फर्स्ट किया था, लास्ट फाइव मैच PRC के और JSK के यहाँ पर आप देख सकते हैं। प्लेइंग इलेवन की बात की जाए तो देखो कोई न्यूज़ तो नहीं आई है, तो शायद से सेम प्लेइंग इलेवन आपको देखने के लिए मिलेगी। अगर कोई चेंज होगा मैं आपको Telegram Channel पे बता दूंगा। Pretoria Capitals की प्लेइंग इलेवन देखते हैं। फिलिप सॉल्ट के साथ में आपको Will Jacks open करते हुए मिलेंगे। वन डाउन पे काइले वेराने हैं, उसके बाद राइली रोसो है, कॉलिन इनग्राम है, उसके बाद सैन डेड्सवाल है, फिर जैमी निशम है, परनेल है, इथान बोस है, आदिल रशीद है और डी डोपालिन है। तो ये Pretoria Capitals PRC की टीम की प्लेइंग इलेवन है। प्लेइंग इलेवन के साथ साथ हमने प्लेयर रोल भी और बैट ऑर्डर के साथ में लिखा हुआ है। जोहान्सबर्ग सुपर किंग की बात की जाए, फाफ डु प्लेसिस के साथ में रीजा हेनरिक्स आपको ओपन करते हुए नजर आएंगे। वन डाउन पे लूज दी पॉली हैं, उसके बाद एस मकाना है, फिर मोइन अली हैं, डी फरारिया हैं, रेमारियो सेफर्ड है, काइले सिमंड्स हैं, लिजार्ड विलियम्स हैं, नादरे बर्गर है और इमरान ताहिर है। तो ये जोहान्सबर्ग सुपर किंग की प्लेइंग इलेवन है। दोनों ही टीम की playing eleven with batting order player role हमने लिखे हुए हैं। प्लेयर की परफॉर्मेंस की अगर हम बात की जाए, फिलिप सॉल्ट फॉर्म अच्छा चल रहा था लेकिन यहाँ पे आके गड़बड़ हो गया है। यहाँ पर अगर आप देखोगे ना तो भाई अच्छी परफॉर्मेंस नहीं आ पा रही है। हेड टू हेड के तीन मैचेस में जो है मात्र बत्तीस की एवरेज से 93 रन है। हालांकि स्ट्राइक रेट थोड़ा अच्छा है आप बोल सकते हो। वेन्यू पर सात मैचेस में 135 रन है, तो वेन्यू पर भी रिकॉर्ड उतना अच्छा नहीं है, जबकि ये जो है काफ़ी अच्छा प्लेयर है, टी ट्वेंटी के लिए अच्छा प्लेयर ही ये माना जाता है। Will Jacks कुछ मैचेस में काफ़ी अच्छा किए हैं और एक सेंचुरी भी मार चुके हैं, एक हाफ सेंचुरी भी मार चुके हैं और बॉलिंग करा रहे हैं, लेकिन लास्ट मैच में काफ़ी बुरी तरीके से फ्लॉप रहे थे। काइले वेराने आते ही 72 का स्कोर किया था, लेकिन लास्ट के दोनों मैचेस में फ्लॉप रहे हैं। राइली रोसो का अगर आप देखोगे एक फिफ्टी प्लस की इनिंग्स के लिए, बाकी मैचेस में आप देख सकते हो कि रिसेंट फॉर्म उतना अच्छा नहीं है, थोड़े हिट और मिस टाइप वाले प्लेयर इनको जो है काउंट किया जाता है। सेम कंडीशन कॉलिन इनग्राम के भी साथ में अप्लाई होती है और सैन डेड्सवाल जो है आपको ग्रैंड की टीम में ट्राई करना चाहिए।
जैमी नीशम हमेशा से बढ़िया परफॉर्मेंस देते हैं, लास्ट मैच में भी 27 रन से कंट्रीब्यूट किया, 6 रन प्लस एक विकेट, 4 रन प्लस एक विकेट, 20 रन प्लस एक विकेट, तो बंदा तो परफॉर्म करता है, ये चीज़ आपको माननी पड़ेगी। परनेल ने लास्ट मैच में 3 विकेट निकाले, आदिल रशीद को भी 3 विकेट मिले, इथान बोस को 1 विकेट मिला और डोपालिन को जो है 2 विकेट मिला। तो ये लास्ट मैचेस की इनकी परफॉर्मेंस है। बॉलिंग की अगर बात की जाए, ये लास्ट मैच की इनकी बॉलिंग है, सबने 4-4 ओवर ही डाले थे, तो जो कि काफ़ी अच्छी बात है। परनेल ने बहुत ही शानदार गेंदबाजी करी थी, 4 ओवर में एक मैडन ओवर था। और अगर पावर प्ले में गेंदबाजी की बात की जाए तो इथान बोस, डोपालिन आपको पावर प्ले में गेंदबाजी करते हुए मिलेंगे। और डेथ में गेंदबाजी की बात की जाए तो परनेल और जो है डोपालिन ये आपको जो है डेथ में गेंदबाजी करते हुए मिलेंगे PRC टीम की तरफ से। जोहान्सबर्ग की अगर मैं परफॉर्मेंस की बात करूं, फाफ डुप्लेसिस अब एज हो गई है और मुझे नहीं लगता कि अच्छा परफॉर्म जो है कर पाएंगे। लास्ट के 6 मैचेस में अगर आप देखोगे बिल्कुल भी अच्छी परफॉर्मेंस नहीं आई है। हेड टू हेड के 3 मैचेस में अगर आप देखोगे मात्र 87 रन है। रीजा हेंड्रिक्स ने लास्ट मैच में कमाल किया था, 79 रन नॉट आउट किया था और अगर आपको याद होगा तो हमने मिनी जीएल की टीम में इनको जो है कैप्टन भी किया था। लूज दी पॉली अच्छा कर रहे हैं, हर मैच में जो है थोड़ा थोड़ा कंट्रीब्यूट कर रहे हैं। मखाया फ्लॉप रहे और मोइन अली लास्ट में के हीरो रहे, 23 रन किए प्लस 2 विकेट भी लेकर गए, अच्छी परफॉर्मेंस इन्होंने दी थी। आपको अगर याद होगा तो हमने स्मॉल लीग की टीम में इनको जो है वाइस कैप्टन किया था लास्ट मैच में और बटलर को जो है आई थिंक कैप्टन किया था। डी फरारिया की अगर बात की जाए लास्ट मैच में 56 रन इन्होंने किया, थोड़ा सा बैट ऑर्डर नीचे है लेकिन ये बॉलिंग भी कर लेते हैं, ध्यान रखिएगा अच्छी ऑप्शन है। रेमारियो सेफर्ड की बात की जाए तो और यहाँ पर अगर आप देखोगे ना कुछ मैचेस में फ्लॉप रहे हैं लेकिन कुछ मैचेस में हीरो बन के आए हैं, जैसे कि ये 34 रन प्लस 1 विकेट, यहाँ पर 3 विकेट, तो ग्रैंड लीग में बहुत अच्छी जो है परफॉर्म कर जाते हैं। इसके अलावा अगर मैं बात करूँ लिजार्ड विलियम्स विकेट लेके जा रहे हैं और इमरान ताहिर भी एक एक विकेट लास्ट के 3 मैचेस से लेके जा रहे हैं। नादरे बर्गर का रिकॉर्ड यार अच्छा रहता है लेकिन इस सीजन अगर आप देखोगे ना तो जो है 2 विकेट एक इस मैच में मिली है, इस मैच में मिली है, बाकी 2 मैचेस में जो है विकेट लेस भी रहे हैं, तो ऑलमोस्ट एक एक विकेट हर मैच में लगभग निकाल रहे हैं। ये लास्ट मैच की जो है जोहान्सबर्ग सुपर किंग की जो है बॉलिंग डिटेल्स है। रेमारियो सेफर्ड को 2 ओवर मिला था और काइले सिमंस को भी जो है 2 ओवर मिला था। पावर प्ले में गेंदबाजी की बात की जाए तो काइले सिमंस के साथ में नाद्रे बर्गर आपको जो है पावर प्ले में गेंदबाजी करते हुए मिलेंगे और डेथ में गेंदबाजी की बात की जाए तो नाद्रे बर्गर और जो है लिजार्ड विलियम्स आपको डेथ में गेंदबाजी करते हुए मिलेंगे जोहान्सबर्ग सुपर किंग की टीम की तरफ से। टॉप पिक्स की बात कर लें, टॉप पिक्स यानी कि की प्लेयर, इंपॉर्टेंट प्लेयर कौन कौन से रहेंगे। Will Jacks, Romario Shepherd, Moeen Ali, Jamie Neesham, Philip Salt, Reeza Hendricks, Kyle Verreynne, Faf du Plessis. ये बढ़िया बढ़िया प्लेयर मैंने आपको यहाँ पर बताए हैं। टॉप पिक्स में ये आते हैं, टॉप लिस्ट में काफ़ी सारे लोग लेके आएंगे, आपको भी इनको लेके जाना चाहिए। स्मॉल लीग की टीम में अगर आप कैप्टन वाइस कैप्टन जा रहे हैं, Will Jacks, Romario Shepherd, Moeen Ali, Jamie Neesham, ये चार वन ऑफ द बेस्ट आपको ऑलराउंडर्स मिलते हैं और इन्हीं में आपको कैप्टन वाइस कैप्टन जो है जाना चाहिए। ग्रैंड लीग की टीम में जा रहे हैं तो यार फिलिप सॉल्ट को ट्राई कर लेना, रीजा हेनरिक्स को ट्राई कर लेना, काइली बिराने को ट्राई कर लेना और कुछ ना समझ में आए तो फाफ डु प्लेसिस को ट्राई कर लेना, क्योंकि काफ़ी दिनों से ये बंदा जो है फ्लॉप चल रहा है। जैसे कि आपने कल देखा होगा Quinton de Kock back to back जो है फ्लॉप चल रहे थे और कल जो है उन्होंने काफ़ी शानदार इनिंग्स खेली थी। यहाँ पर हमने जो है Pretoria Capitals की पूरी फुल स्कोर डिटेल, जोहान्सबर्ग की पूरी फुल स्कोर डिटेल, दोनों ही टीम की जो है हमने स्कोर डिटेल लिखी है, तो दोनों ही टीम की आप स्कोर डिटेल भी यहाँ पर देख सकते हैं। Focus11 एप्लीकेशन को डाउनलोड कर लेना, टेलीग्राम पर भी आपको लिंक मिलेगी और वीडियो के डिस्क्रिप्शन में भी हमने Focus11 की लिंक डाल रखी है। Telegram Channel जरूरी है, यहाँ पर आप जरूर से ज्वाइन करिए। स्मॉल लीग की टीम, मिनी जीएल की टीम आपको देखने के लिए मिलेगी और यहाँ पर आपको जो है टॉस की इन्फॉर्मेशन तो मिलती ही है प्लेइंग 11 के साथ में। चलिए dream11 पे चलते हैं, जहां पे अपनी हम 3 मेंबर और 4 मेंबर की जो है टीम रेडी करते हैं। विकेट कीपिंग सेक्शन से शुरुआत करेंगे। Philip Salt, D Ferreira, Kyle Verreynne. अब देखो काइले वेराने 1 डाउन पे आएंगे, डी फरारिया नंबर 5 पे आएंगे। ग्रैंड लीग की टीम में ट्राई कर लेना, हमारे पास और भी बहुत सारी ऑप्शंस है, इसलिए इन दोनों को इग्नोर कर रहा हूँ। अगर मैं बात करूं बैट सेक्शन में तो रीजा हेनरिक्स हमारी टीम में डायरेक्टली आएंगे। आप राइली रोसो के साथ में जा सकते हो, 30-35 रन करके आपको दे सकते हैं, फिलहाल मैं नहीं ले पाया हूं। Will Jacks को लिया है, जैमी नीशम को लिया है, मोइन अली को लिया है, रेमारियो सेफर्ड को अपनी टीम में लिया है। यहाँ पर रन काफ़ी अच्छे बनते हैं, तो स्मॉल लीग की टीम में थोड़ा सा मैंने रिस्क लिया हुआ है, लेकिन मैं अपनी मिनी जीएल की टीम में काफ़ी सारे बैटर्स जो है भरने वाला हूँ। आदिल रशीद लास्ट मैच में 3 विकेट मैं अपनी टीम में लेके जाऊंगा। मैंने जो है नादरे बर्गर को लिया है, परनेल को लिया है और लिजार्ड विलियम्स को लिया है। इसके अलावा अगर मैं बात करूं तो डोपालिन एक बढ़िया बेहतरीन ऑप्शन है, तो मैंने इनको भी अपनी टीम में प्रेफर किया है। मैंने थोड़े से एक्स्ट्रा जो है बॉलर अपनी टीम में लिए हैं। यहाँ पर बैट अच्छी देखने के लिए मिलती है, लेकिन थोड़ा सा रिस्की टीम तो बनानी बनती है, तो मैंने इसीलिए ऐसा किया हुआ है। मैंने Will Jacks को यहाँ पर कैप्टनसी दी है और अगर वाइस कैप्टनसी की बात करूं तो मोइन अली यहाँ पर जो है मेरे वाइस कैप्टन रहने वाले हैं। हालांकि मोइन अली के अलावा आप जो है चाहो तो यहाँ पर जो है रेमारियो सेफर्ड, जैमी नीशम के साथ में भी जा सकते हो। टीम प्रीव्यू में अगर आप देखोगे PRC के मैंने 6 प्लेयर लिए हैं, 5 प्लेयर मैंने JSK के लिए हैं। टीम मुझे काफ़ी अच्छी और बैलेंस टीम लग रही है। फिलिप सॉल्ट है हमारी टीम में, रीजा हेनरिक्स है, जैमी नीशम है, मोइन अली है, Will Jacks है, रेमारियो सेफर्ड है, आदिल रशीद है, परनेल है, लिजार्ड विलियम्स है, नादरे बर्गर है और डी डोपालिन है। टीम मुझे अच्छी बैलेंस लग रही है, इसी टीम के साथ में मैं पार्टिसिपेट करूंगा स्मॉल लीग की टीम में 3-4 मेंबर में। बाकी मिनी जीएल की टीम में मैं एक्स्ट्रा बैटर्स जो है अपनी टीम में लेके जाऊंगा। देखते हैं हमारी टीम क्या होती है, टॉस के बाद ही जो है ये कंफर्म होगा। उम्मीद करते हैं वीडियो आपको इन्फॉर्मेटिव लगा होगा। दोस्त अगर वीडियो पसंद आया हो वीडियो को लाइक कर देना। चैनल पे अगर आप पहली बार आए हैं चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन भी प्रेस कर देना। ऐसे ही चैनल को देखते रहें, सपोर्ट करते रहें। मिलता हूं आपको अगली वीडियो में।